विल्कम बच्चो आपके अपने चैनल सुनीता सिर्वास्तो ग्यान शाला और बच्चो हम लोग rainbow class 8 जिसके अंतरकत आज हम लोग करेंगे lesson 14 lesson 13 तक हम लोग अच्छे से पढ़ाई कर चुके word meaning exercise question answer और lesson को भी अच्छे से पढ़ चुके तो बच्चो वो सब revise करने के साथ साथ आज start कीजिए नया lesson 14 और हमारे साथ लेके बैठ जाएए pen और notebook और साथ में pencil भी के प्रोपरली नहीं सौरी पापरली यहां पर लिखा हुआ ठीक से यानि क्या होगा इसका मतलब ठीक से चाइल्डूड चाइल्डूड का मतलब बच्पन ट्रैवलिंग यात्रा का बेट्वीन माने बीच में एंसेस्टर एंसेस्टर माने पूर्वच और recruited माने भरती किया आगे देखिए admission माने प्रवेश नेसेसरी नेसेसरी आवशकता क्या नेसेसरी है नीड है यहां पर देखिए बच्चे एयर माने होता उत्तरा आधिकाली इन हैंरिटेर्ट इन हैरिटिड्र माने विरासत में मिला जो डारेकटर शितच में लकप कल दे Karl परसन टायर लश्ली एविएर निया गाल इधिन इस तरीके से थोड़ी सी वर्ड मीनिंग है बच्चों और आप अच्छे से याद करेगा और कर लिए इसमें दो चार वर्ड थोड़े से कठीन है इनको आप बार बार प्रिंशेशन करेंगे तो आपको याद आ जाएगा समझ में आ जाएगा जैसे यह आप तोड़ कर पढ़ेंगे फिलन्थ्रॉपिस्ट मानवत्तावादी और यह सरीके से आप पढ़्मीनी कीजिएगा यहां पर यह बहुत अच्छा सा कोट है जो रतन टाटा जी का है आगे देखते क्या है वह आई डू नाट वांट इंडिया टू बीन एकोनोमिक सुपर पावर उन्होंने का कि मैं इंडिया को यह नहीं देखना चाहता हूं कि वह आर कहने का मतलब उनका यह था कि उन्होंने जीवन की तीन सच्चाइया बताई थी अस्पताल जेल और शम्शान उन्हेंने का जब हम अस्पताल जाते तो मैं लगता है कि सबसे ज्यादा अमूल हमारी लिए क्या है स्वस्त रहना है अगर हम स्वस्त रहेंगे तब ही हम कुछ क कहने का मितलब क्या हुआ कि जीवन की चुछ Komm aiming fundamental हमारे जो मिचार होना चाहिए हमारे ऐसी हम अपने जीवन को खुशाल कर सकते साथ ही अपने अपने परिवार को अपने आसपास के लोगो को आशपास के बाद और लोग बर दाहरा बड़ता जाएगा तो खुशाल कंट्ली गड़ी से देखें हमें समय दिखाई देता हि और हम सव रुपए की पर्स रखें यह एक हजार की पर्स रखें लेकिन पर्स में सब कुछ समान होगा तो उनका घर रहते हैं। भाई बहन मित्र हमारे उनके साथ हम हसतेगा बैटें से बातचीत करते हैं वह हमारे लिए सबसे बड़ी खुशी है ना कि पैसा हमारे लिए सबसे आगे है तो इसलिए उन्होंने कहा था कि I want India to be a happy country में चाहता हूं कि इंडिया एक खुशहाल देश बने ऐसे उनके विचार थे तो चलिए आज हम लोग इस लेसन को भी रिट करेंगे इसी के साथ और समझेंगे उसकार्थ तो यहां पर देखते बच्चों स्टार्ट करते हैं Do you know the name of the man who gave India wings क्या तुम उस नाम के जानते हो जिन्होंने बारत को विंग दिये यानि कि पंक दिया औरने के लिए इट वाज जहांगी रतन जी दादा भाई टाटा वो कौन थे जहांगी रतन जी दादा भाई टाटा He was properly known as J.R.D. जानते थे किस नाम से? J.R.D. के नाम से He was born in Paris on July 29, 1904 29 July 1904 को वो पेरिस में पैदा हुए थे His father रतन जी दादा भाई टाटे उनके पिता रतन जी दादा भाई टाटा वास पार्सी वो पार्सी थे Mother, Suzanne, Breary वो कौन थी वो फ्रेंच थी इनकी जो माँ पिता थे वो पार्सी थे और जो उनकी माता थी वो फ्रेंच की टाटा चाइल्डूड वास Spent traveling between France and India जो उनका बच्पन था टाटा का बच्पन वो यात्रा करते वो भीता इसके बीच में सरनेम फ्राम एन एंसेस्टर फू इस्टूड अन दा सोर्स अब बंबे एंड वेटा टा टा टू दा डिपार्टिंग सी कुछ लोग मजाकमी क्या करते थी कि उनका जो सरनेम है वो उनके पूर्वजों से जो समुद्र के तट पर खड़े रहते थे बंबे यानि बंबई के तट पर खड़े जाते थे और टाटा टाटा करके हाथ हिलाते थे जाते हुए जहाजों को यानि जो जहाज जाते थे पानी के वहां उनको टाटा करते थे ऐसे कुछ लोग उनको मजाकमी कहते थे इसलिए उनका यह सरनेम पड़ा In 1924, at the age of 20, son 1924 को, जब वो 20 साल के थे, as a French citizen, तो उन्हें French नागरिक के रूप में, he was recruited into French army, उन्हें French army में चुना गया As a year later, उसके एक साल बाद, he was sent to England to prepare for admission in Cambridge University इसके एक साल के बाद, उन्हें England भेजा गया, तयारी करने के लिए, Cambridge University में admission के लिए एक साल के बाद, उन्हें लंदन भेजा गया, ताकि वो Cambridge University के पढ़ाई करें, तयारी करें admission के लिए But his father Ratanji asked, लेकिन उनके पिता का क्या कहना था, him to return to Bombay to work in his steel plant called Tata Steel Industry उनके पिता Ratanji ने क्या कहा उनसे, आस्ट कि वो वापस आ है और उनका जो प्लान यानि कि उनको जो फैक्टरी लगी हुई थी Tata Steel Industry में आकर वो बंबे में काम करें, his father did not consider a college degree necessary, उनके पिता एक इसनातक डिगरी पर वो विश्वास नहीं करते थे, succeed in life, जीवन में सफलता करने पाने के लिए, यानि जीवन में सफलता पाने के लिए, वो college के डिगरी हो इस पर कोई आवशकता नहीं थी, आसा वो विश उत्रादिकारी होने के राते, जहांगीर inherited the direction city निधेशक बना दिया गया, Tata sons, and board, यानि Tata sons, and board के उनको निधेशक, बना दिया गया, JRD became India first licensed pilot in 1929, JRD भारत के पहले licensed pilot थे, it was JRD who gave India's wings to fly in 1932, 1932 में उन्होंने भारत को wing दिये, JRD set up Tata Aviation Service, उन्होंने Tata Aviation Service की स्थापना की कप, by piloting the first flight पहली उरान भड़ी उन्होंने खुद को, खुद स्वेम पहली उरान भड़ी, कराची to Bombay, इना small aircraft, छोटे से aircraft के दारा, उन्होंने खुद पहली यात्रा करके pilot के रूप में पहली उरान भड़ी, और Tata Aviation Service की इलेक्टेट चुनेगे दा चेर्मेन आफ टाटा एंड संस in 1938, तब वो 1938 में चेर्मेन या अधिक चुनेगे टाटा एंड संस के, making him the youngest head of the largest industrial group in India, यानि कि भारत के सबसे बड़े ओद्धोगी गुरूप के, वो सबसे कम उमर के, उन्होंने चुनेगे चेर्मेन चुनेगे, इन 1948, इन 1948 में, एर इंडिया वाज लांस जॉइंटली, यानि एर इंडिया जॉइंटली मने संयुक्त रूप से, by JRD and the Indian Government, यानि JRD और भारती सरकार के द्वारा, जॉइंट रूप से, संयुक्त रूप से, एर इंडिया को लांच किया बनाया, सापना की गई, in 1953, उन्हों तिरपन में, JRD को, भारत, JRD को, एर इंडिया में, चेर परसन चुना गया, मतलब अध्यक चुना गया, for the next 25 years, उसके बाद 25 साल तक, he worked tirelessly, उन्होंने बिना थके, बिना रुके काम किया, to make Air India successful, भारती उडान को successful बनाने के लिए, उन्होंने अगले 25 साल तक बिना थके काम किया, JRD XL. not only an aviator, but also an, JRD जो थे, यानि कि जहांगी, रतन जी, दादा भाई, वो जो टाटा थे, वो क्या थे, वो केवल एक पाइलेट ही नहीं थे, but also a philosopher, philanthropist, यानि वो क्या थे, एक मानवतावादी, educationist, यानि क्या सिक्षाविद, sportsman खिलाडी, poet मैने कवी, और स्कल्टर पर्माने, मूर्तिकार, वो ये सब भी दे, नहीं केवल इतना ही नहीं कि वो एक पाइलेट ही थे, उन्होंने एर इंडिया की स्थापना किया, भारत को सबसे पहला टाटा एविएशन सर्विस दिया, यहां पर आप देख सकते, बच्चों की जो JRD थे, जिनके जो पिता थ में और इसके बाद उन्होंने जिवन काल में बहुत ज्यादा प्रगति कि और भारत को भी उन्नत के शिखर पर पहुचाया, और दोगी क्षेत में उनका नाम सबसे पहले लिया जाता है, यहां पर आगे देखिए JRD लास्ट मेजर पब्लिक स्टेट्मेंट, उनका JRD का सब से बड़ा जो था लास्ट चो उन्होंने का था स्टेट्मेंट अपना जो वक्ता भी दिया था, वाजन अप्याल टू इंडियंस तू मेंटेन भारतियों को मेंटेन करना चाहिए पीस, यानि कि अपनी सांती को मेंटेन करने के लिए उनको सबसे लास्ट आखरी मेजर पब नाट ओनली दा डिरेक्टर आप दा टाटा कंपनी वो केवल टाटा कंपनी के डिरेक्टर ही नहीं थे बलकि बट आल्सवा ग्रेट हुमन में लेकिन वह बहुत बड़े एक इंसान भी थे मानों भी थे, ही मेट शूर दाट उन्होंने निशित किया था क्या 75% आप दा कंप उनकी सायता करते थे जिनको उनकी उसकी जरौत होती थी तो यहां पर बात पत्चो यह भी देखने की बहुत बड़े कि वह केवल इतने बड़े उद्योग पती ही नहीं थे यानि वह एक रूमन थे एक बहुत बड़े जैसे गाना विचारों वाला अच्छे विचारों वा की जरौत होती थे तो इस तरीके से हमने यहां पर देखा कि दमेंड हुग इंडिया विंक्स एक आदमी ऐसा जैसने भारत को पंक दिये और कैसे हमने उनके बारे में कैसे उन्हें बिना थाके लगातार उनने परिश्रम किया और उनका नाम कैसे उन पड़ा या जो सर्विस थी एविएशन सर्विस थी वो किसके किसके बीच में थी एंडियन कॉर्मेंट और उनके बीच में थी जाइंड लूप में किया था यह किस जिग्री में वह कहां गए तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा अगर कोई दिक्कत लगती है तो आप कमेंड बाक् यहां पर देखिए दो लाइने लिखी हुए वैं यूवर्क वर्क आज इफ एवर्टिंग डिपेंड सान्यों जब तुम कड़ी महिनत करते हो तो असा लग लगना चाहिए कि सब लोग तुम पर डिपेंड है वैं यू प्रे और जब तुम प्रार्थना करते हो तो प्रार अन्सर एन एक्सरसाइस तब तक के लिए वर्ड मीनिंग त्यार कीजिए और अच्छे से इस लेसन को बार बार पढ़िया और इसका आर्थ समझे ताकि आपका कांसेट बिल्कु किलियर हो जाए तो मिलते अगली वीडियो में धाइंक्यो